हलो स्टुडेंट्स मैं निकल गुपता स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में जिसमें हम लोग exercise 2.2 स्टार्ट करने जा रहे हैं इससे पिछे वाले वीडियो में हमने exercise 2.2 के सारे examples कवर कर लिये थे और उसमें सीख लिया था कि कैसे हम लोग zeros और coefficients को polynomial के coefficients को आपस में relate कर सकते हैं क्या उन में relation होता है तो हमने यह सीखा था कि sum of zeros होते हैं minus का b upon a और product of zeros होते हैं c upon a यह हमने दो important formulas सीखे थे और उसको verify भी करना सीखा था कि कैसे questions में इसको verify भी करना है उसी तरह के questions हैं जो हमने examples में किये थे तो सबसे पहला काम क्या करना है हमें सबसे पहले तो हमारे को zeros ही find out करना है तो zeros निकालने के लिए middle term splitting करने पड़ेगी जो आपने last lecture में तो सीखा ही है 9th class में detail में सीखा है तो middle term splitting में हम लोग क्या करते हैं हम लोग यह जो बीच में minus का 2x दिख रहा है इसको ऐसे दो हिस्सों में break कर लेते हैं कि add या subtract करने पर तो minus का 2 ही आए लेकिन multiply करने पर x square का coefficient कितना है 1 तो 1 into यह जो minus 8 है वो आए तो 1 into minus 8 मतलब minus 8 आना चाहिए तो add या subtract करने पर तो minus 2 आए multiply करने पर minus 8 आए ऐसा कब हो सकता है 4 into 2 8 होता है 4 into 2 8 होता है और अगर 4 negative ले लोगी 2 positive ले लोगी तो minus 2 भी बचेगा एक चीज़ यहां पर ध्यान देने की है कि x is square plus 4x minus 2x minus 8 अगर आपने गर दिया तो गलत हो जाएगा यहां पर हाला कि plus 4 और minus 2 मिल करके minus 8 हो रहे हैं multiply में तो 4 into minus 2 minus 8 होता है लेकिन problem क्या रही है plus 4x और minus का 2x ले लिए तो plus का 2x बचेगा और यहां पर क्या है minus का 2x गडबड हो जाएगी तो यहां यह sign थोड़े ध्यान देने आपको sign कैसे ध्यान दोगे कि जो भी यहां लिखो इसको calculate करके देखा करो plus 4 minus 2 तो plus 2 आएगा हमें तो minus 2 चीए मतलब sign की गडबड हो रही है तो sign की गडबड हो रही है तो वो सही कैसे हो सकती है यहां अगर minus लगा दे बड़ा number अगर negative है तो negative sign आता है तो 4 पे negative लगा दो इधर plus लगा दो कोई दिक्कती है आप चाहो तो plus का 2x लिख लो minus का 4x उधर लिख लो बस लिखना इसको negative है इन दोनों को इधर उधर लिखने से फरक नी पड़ेगा answer पै answer से हम आएगा उससे ठीक है अब next step क्या करना होता है इन दोनों में से common इन दोनों में से common जो भी आ रहो पहले में से x तो आएगा ही आएगा हमेशा ही तो यह बचा x minus 4 दूसरे वालों में से यहाँ plus sign है तो plus sign ही यहाँ आएगा यहाँ negative होता तो यहाँ भी negative ही लेते हैं accordingly sign common आते हैं इन दोनों में से क्या common आएगा 2 यह बचेगा x minus 4 तो यहाँ आजाएगा अपने पास में x minus 4 एक तो यह जो common है उसके बाद x plus 2 जब हम zeros की बात करेंगे तो zeros निकालने के लिए for zeros we have to equate zero x plus 2 को भी zero के equate करना पड़ेगा यहाँ पर x की value 4 आजाएगी यहाँ पर x की value minus 2 आजाएगी तो दो zeros हमारे को मिल गए कौन-कौन से तो zeros कौन-कौन से हो गए zeros हमारे पास है plus 4 and minus 2 यह दो zeros है अपने पास में दो zeros आ गए ठीक है दो zeros हमने निकाल लिए बड़े हाराम से easily अब क्या करना है आपको verify करने को भी बोला है verify करने को बोला है क्या चीज़ verify गरनी है वो ही जो sum of zeros और product of zeros का अपना formula होता है मतलब minus का b upon a के equal आएगा और product c upon a के equal आएगा ये verify गरना है verify गरने के लिए पहले sum of zeros और product of zeros निकाल लो जो आपने zeros निकाले हैं उनकी health से तो यहाँ पर next step में क्या लिखोगे आप आप लिखोगे sum of zeros sum of zeros आएगा 4 और minus 2 का 2 बन जाएगा simple 4 और minus 2 2 हो जाता है product लें तो product of zeros product of zeros आएगा 4 into minus 2 which is equal to minus 8 simple अब verification शुरूर यहाँ तक एक काम किया हमने हमने क्या किया हमने zeros निकाल लिए जैसे उसने बोला था उसके बाद हमने sum of zeros product of zeros भी निकाल लिए क्योंकि हमारे काम आएगा अब हमों लोग verification शुरू कर रहे हैं तो verification आप heading डाल करके properly शुरू करो कोई दिक्कत वाली बात निया है इसमें और अपने पास में यहां पर polynomial कौन सा है x square minus का 2x minus का 8 है तो यहां से इस polynomial को देख करके a कितना दिख रहा है आपको a होता है x square का coefficient वो है 1 b होता है x का coefficient वो है minus 2 हमेज़ा sign के साथ उठाना है यहां sign minus का है तो minus का आएगा यहां पर 2 as it is same procedure c के लिए यह constant term with a sign तो 8 आएगा लेकिन minus का sign के साथ उठाना है plus का हो तो plus का ले लो minus का हो तो minus का ले लो accordingly ले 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 ठीक है a b c आपके पास आगए coefficients आगए आप चाहो तो लिख दो यह क्या चीज है यह coefficients है coefficients है यह short में लिखना है तो केवल इतना लिख देते हैं कभी कभी इसको यह coefficients हमने निकाल लिए अब coefficients के help से वो जो formula है क्या है formula sum of zeros sum of zeros के लिए formula है minus b upon a और product of zeros के लिए formula है c upon a check कर लेते हैं भई इससे कुछ बात बन रहे है क्या same answer आ रहा है क्या check तो करें वही है verification order क्या होता है तो minus तो formula में है b, b खुद minus का है जैसा भी है वैसा लिख दो a 1 है तो minus minus plus होकर के answer आ गया 2, इधर भी 2 आ रहा था इधर भी 2 आ रहा है sum इसका मतलब verify हो गया next product of zeros c upon a c c c minus 8 है a, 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 a 1 है तो यह तो minus 8 आ गया और यहाँ भी minus 8 था यहाँ भी minus 8 आ रहा है इसका मतलब verified तो verification यह हो गया तो इस तरह से सारे questions करने हैं अब आप फंस कहा हा सकते हो भई यह वाला process तो same है हर जगे same मिलेगा सारे examples, सारे questions सब में same मिलेगा फंस होगे तो जदा जदा आप इसके zeros निकालने में फंस सकते हो वो procedure तीन तरह का होता है मतलब तीन अलगलग formats है एक format तो यह है जिसमें x भी है sorry x square भी है x भी है और constant term भी है एक format यह आएगा जैसे आगे यह तो चलो s में आगया same format यह भी same format है एक format ऐसा आएगा जिसमे constant term ही नहीं है तो यह दूसरा format हो गया जिसमे constant term नहीं है तो अब इसमें कैसे factorize करें और कैसे इसमें zeros निकालें तीसरा format आपके पास आएगा यह जिसमें middle term नहीं है जिसको split करके हम लोग आगे इसके factorization करते हैं तो वो middle term ही नहीं है t नहीं है या x नहीं है तो फिर उस case में क्या करें तो क्या-क्या possibilities है एक possibility तो है कि तीनो ही term हो तीनो ही term मतलब मैं एक बढ़ लिखके भी बता देता हूँ आपको exact समझ में जाएगा जैसे ax square plus bx plus c यह format होता है तो एक format तो यह है कि तीनो के तीनो ही हो दूसरा format क्या है कि ax square plus bx के वल यह 2 हो तीसरा नहीं हो तीसरा format क्या है कि ax square plus c हो बीच का bx नहीं हो तो एक बार तो यह gap कर सकते हैं एक बार यह gap कर दे यह gap नहीं कर सकते यह gap कि यह तो quadratic नहीं रहेगा x की बार 2 तो चाहिए इसलिए यह gap नहीं कर सकते तो तीन अलग-अलग formats आएंगे यह तीन format जो मैंने लिख दिये हैं तीनों चीजें दो चीजें दो चीजें ऐसा कर गए अब इन में से अपने गवाण से निकालना है इनके zeros निकालने अपने गवाणे चीजें तो एक एक करके अपन ले रहे हैं पहला वाला format हमने लिया पहले वाले question में second और third में भी पहला ही format है इसलिए मैं थोड़ा सा fast fast ले करके अब उसको cover करता हूँ फिर आगे के format में अपन और चीजे सीखेंगे जैसा भी है जो भी है बढ़े आगे शुरू करते हैं देखो next जो अपना format है next जो question है 4s square minus 4s plus 1 हमें add या subtraction से क्या demand है add या subtraction से हमें minus 4 आना चाहिए middle town और multiplication से क्या आना चाहिए first into last 4 into 1 4 आना चाहिए तो multiply करने पर 4 आए add subtract करने पर minus 4 आए add या subtract करने पर minus 4 आए तो 2 into 2 4 होता है लेकिन 2 और 2 minus 4 नहीं होगा तो minus 4 लेने के लिए तो आप minus 2 minus 2 लेलो minus 2 minus 2 मिल करके minus 4 हो जाएंगे और multiply करोगे तो multiply में minus minus plus हो जाता है तो काम हो गया अपना तो best हो गया 4s square minus 2s minus 2s plus का 1 minus 2 minus 2 मिल के minus 4 हो गया tension कतम अब आपको कुछ नहीं करना आप simple इन दोनों में से common लेलो इन दोनों में से common लेलो common लोगे पहले में आले से पहले वाले में एक तो 2 common दिख रहा है एक आपको s common दिख रहा है 4 और 2 में से 2 common आ जाएगा s और s square में से s common आ जाएगा क्या बचेगा 4 में से अगर आपने 2 common लेलिया तो 2 बचेगा s square में से s common लेलिया तो s बचेगा और minus 1 इतने इससे कटो ये इस तरह से काम किया अपन है इधर इधर आपने minus common ले लिया क्यों लिया minus common हमेशे ध्यान रखें कि यहाँ जो sign है वो sign ही यहाँ आएगा यह fix है अगर वहाँ plus sign है तो plus ही आएगा common लेते time और अगर वहाँ पर minus sign है तो minus ही आएगा common लेते time common लेते time यह चीज ध्यान अखनी है कि यहां जो sign है वो यहां आएगा अब, और कुछ common दिख रहा है कि sign का हिसाब तो यह हो गया, और कुछ common है 2s और 1 में कुछ नहीं है तो फिर 1 common है जिसका कोई नहीं होता, उसका खुदा होता है, उपर से यूो नहीं करते हैं खुदा होता है, तो वो 1 है यह, तो अब यहाँ पर क्या बचेगा, 2S, और यह 1, अदेखो, माइनस अगर आपने कॉमन ले लिए तो अंदर के साइन चेंज हो जाता है, तो प्लस की जागे हो जाएगा माइनस, और यह 1 आएज़ेटिस, कुछ कॉमन नहीं है तो वो तो पूर 2S-1, दोनों बार, अब 0s के लिए आप एक बार 2S-1 को 0 के इकवल करोगे, अगें 2S-1 को 0 के इकवल करोगे, दोनों सेम ही है, कोई दिकती है, सेम भी हो सकते हैं, यह 2S is equal to 1 आगया, S is equal to 1 by 2 आगया, सेम भी आ सकते हैं, इसकी बिल्कुल भी टेंशन निले नहीं, गलात न 1 by 2, तो यह हमारा एक हिसाब किताब तो खतम, अगला portion हम उस तरफ शुरू करते हैं, अगले portion में हम लोग क्या करते हैं, sum of 0s निकाल हो गया, sum of 0s भाई 1 by 2 आया, फिर से 1 by 2 आया, 1 हो गया, sum of 0s तो, ठीक है, product of 0s, product of 0s अगर आप निकालते हो, तो वो आता है, 1 by 2, into 1 by 2, 1 by 4, तो नोगा product ले लिए 1 by 4 आगया, अब verification शुरू कर लो, यहां तक का काम हो गया, तो अब इसको verify करो, verification कि हमने जो इतने लंबा चोड़ा मेहनत करके निकाला, वो सही भी आगे नहीं है, check करते हैं, check करने के लिए आपके पास polynomial होना चाहिए, polynomial है अपने पास यह रहा, क्या है, 4S square, minus 4S, plus 1, तो इसमें जो coefficients आएंगे, वो क्या क्या आएंगे, coefficients आएंगे, A की value 4, S square का coefficient, X हो, S हो, T हो, P हो, किसी में भी आजाए variable तो, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, procedure से में, X की जगह, पिछले वाले question में क्या था, पिछले वाले में X था, इस वा में शायर T हो जाए, देखते हैं, क्या है next वाले में, next में X यह है, लेकिन किसी-किसी में T भी मिल सकता है, किसी-किसी में U मिल सकता है, P मिल सकता है, Z मिल सकता है, Y मिल सकता है, जो variable हो, procedure सेम रहता है, उसमें tension निले नहीं, ठीक है, A अपने पास 4 हो गया, B की value कितनी हो sum of zeros हमारे पास आएंगे, वही same formula, minus B upon A करना है, चेक कर लेते हैं, minus B की value खुद negative है, A हमारे पास 4 है, तो 4 से 4 तो कट गया, minus minus plus हो गया, क्या है answer, 1, plus 1, और उपर क्या आ रहा था, 1 ही आ रहा था, यहां भी 1 ही आ रहा है, tension निल्कुल सही हो रहा है, next, next, product, product of zeros कितना आएगा, product of zeros होता है, C upon A, C upon A का मतलब हो गया, C की value 1, A की value 4, तो product of zeros कितना, 1 by 4, पहले कितना आएगा था, 1 by 4, अभी भी 1 by 4, तो verify हो गया, इतने simple questions है मतलब, एक दम fix format, कुछ extra दिमान दे रहा दाना, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, third number देखो, जल्द दे कर लेते हैं इसको, अब यहाँ पर तोड़ा ध्यान देने वाली बात है, अब उन्होंने, ज्यादा तो बदल नहीं सकते है, पहले वाले question से दूसरे में क्या बदला, variable, अब तीसरे अभी same pattern का question दे दिया, जिसमें तीनों चीज़े है, x square भी है, x भी है, constant down भी है, तो फिर उनने क् कर दिया, इधर उदर उदर मतलब 7x जो बीच में आना चीए था, उसको इन दोनों को इधर यूं होना चीए था, उसने घुमा दिया, ताकि वैच्चे confused है, middle time split करना है, बीच वाले time को break करना है, तो वो गलती से 3 को break कर दे, इसलिए ये काम किया है, तो यहाँ थोड़ा द क्या subtraction से क्या चाहिए, minus 7, और multiplication से क्या चाहिए आपको, 6 into minus 3, मतलब minus का 18, 6 into minus 3, ये दोनों का product यहाँ आता है, हमेशा, ठीक है, ये simple rule है, अच्छान, दो चीजों को multiply करने पर 18 कब आएगा, 9 into 2, simple, 9 into 2, 18 हो जाएगा, और 9 और 2 के combination से 7 भी बन सकता है न, minus 7 plus 7, जो बनाना है बना लोग, क्या दिक्कत है, 9 minus 2, 7 होता है, minus का 9 plus 2 ले लोगे, तो minus 7 हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, 6x square minus का 9x, plus का 2x, तो minus 9 plus 2 minus 7 हो गया, ये चीज मैच जरूर करनी है, कि minus plus के जो चक्कर होता है न, ये जरूर मैच करते वे चलना है, ऐसा नहीं कि आप 9 minus 2 करते हो, वह सारे students यहां गलती करते हैं, इसको थोड़ा ध्यान देना है, ये exam में अकसर पूछा आता है question, ये verification का, तो काफी important question है, सारे के सारे जो open कर रहे हैं, ये आते है exam में, बढ़ते हैं आगे, इन दोनों में से common, कितना आएगा, इन दोनों में में से 3 common है, और क्या common है, और x common है, तो ये बन जाएगा 2x, 3 into 2, 6, और ये x square, minus, ये हो जाएगा 3, 2x minus 3, plus में, इन दोनों में से क्या common है, 1, कुछ नहीं है तो 1 है, और क्या बच रहा है, ये बच रहा है, 2x minus 3, again, again, 2x minus 3, ठेक है, और यहां से बन जाएगा, 3x plus 1, 3x plus 1, और 2x minus 3, और ये 2x minus 3, ये तो common है दोनों में से, अलग कर लिया, 2x minus 3, और ये 3x plus 1, उल्टा लिख लो, सीजा लिख लो, कोई फरक ने बढ़ता, कैसे भी लिख लो, एक बार तो 3x plus 1 को 0 के equal करोगे, एक बार 2x minus 3 को 0 के equal करोगे, तो यहां से 3x की value minus 1 हो जाएगी, औ x की value minus का 1 by 3 आ गई, ऐसे सेम यहां से 2x की value 3 के equal हो जाएगी, तो x यहां से आ गया 3 by 2 के equal, तो ये हमारे पास finally बना, और आब आप लिख दोगे कि zeros कोन कोन से आए आपके पास, zeros आपके पास आया है, minus का 1 by 3, 3 by 2, ये 2 zeros अपने पास हो गया, finally, ठीक है, दो zeros आगे, अगे का गाम एकदम सेम है, जो हमने पिछले 2 questions में किया है, sum of zeros आप निकालोगे, sum of zeros हम लोग निकालेंगे सबसे पहले, उसके बाद product of zeros पे जाएंगे, चलो sum देख लेता है पहले, sum का मतलब है, minus का तो 1 by 3 है, और plus का 3 by 2 है, minus 1 by 3 और plus का 3 by 2, LCM लेना पड़ेगा, simple sum नहीं है, LCM कोई दिक्कत नहीं है, यह आजाएगा 6 LCM और यह बन जाएगा minus 2, plus में 3 into 3, 9, basic LCM है, 7 by 6 है, simple calculation है, ज्यादा कुछ दिकाल, दिमानी लगाए extra, so अब product की बात करें, तो इसको थोड़ा नीचे ले लेते हैं, यहां से शिरू करते हैं, आप लिखोगे product of zeros, वो कितना होता है वो होता है, minus 1 by 3 into 3 by 2 के हिसाब से, 3 से 3 से तो कट जाएगा, minus का half आएगा, जो sign होता लेना है, minus का half आएगा, यह हमने normal तरह के से निकाल लिया, जो हमने zeros निकाले उसके हिसाब से, अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे verification, verification हमें करना है, और verification में क्या करना है, same way formula, बार-बार repeat हो रहा है, इसलिए तोड़ा सा fast ले रहा हूं है, हमारे पास यहाँ पर polynomial है, 6x square, उसको नहीं लेना, नीचे बाले को लेना है, 6x square minus 7x minus 3, यह हमारे पास polynomial है, तो coefficients के आएगे, इसके, coefficients हमारे पास आएगे, a is equal to x square का coefficient, b is equal to x का coefficient, और c is equal to constant term, यह आ गया, और अ अब last काम, sum of zeros, sum of zeros आप लिखोगे, minus b upon a, और उसके इसाब से देखते हैं भी क्या आता है, और next आप लिखोगे, product of zeros, बहुत simple सा काम है एक्दम, product of zeros में आप लिखोगे, c upon a, और उसमें देखते हैं भी क्या आता है, तो minus b upon a में, sin ही minus है पहले पास, तो उस लगा नहीं है b खुद negative है, जो भी है, जैसा भी है, लिख लोगे, a plus का 6 है, minus minus कट जाएगा, 7 by 6 बच जाएगा, और आप notice करोगे कि एक दम, same आ रहा है, ठीक है, next, product of zeros, c upon a, c कितना, minus 3, a कितना, plus का 6, 3 से 6 कैंसल होता है, 3, 2 से 6, तो यह बन गया minus का 1 by 2, यह कितना था, minus half, यह कितना है minus half, खतम बाद, ठीक है, तो यह है भई, हिसाब किताब, overall, अब हम लोग नए pattern पर switch कर जाते हैं, आगे next pattern, यह मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आगया होगा, इसमें कुछ विशेश था नहीं, पुराने जैसा ही था, बस एक line यहाँ पर थोड़ा सा हेर फेर करिए, अब नए pattern में यह है कि इधर constant term ही नहीं दे रखा, 4u square प्लस 8u, आगे कुछ नहीं है, लेना देना ही नहीं है आगे कुछ, अब क्या करें, उस case में क्या करना है, यह important बात है यहाँ पर, तो अब जब आगे कुछ नहीं दे रखा, तो आप एक काम कर सकते हो, यह बतलब बह करके factor हो जाते हैं उसके, direct next line में factor है है, 4 तो बाहर आ गया, u square से u ले लिया, तो u बचा, प्लस में, 8 से आपने 4 कमाल ले लिया, तो 2 बचा, u से तो पूरा u बाहर ले लिया, तो u प्लस 2, यह जो हमारा आया, यह factorization हो गया, दो factor होते हैं, यह into यह, तो वही काम यहां हो रह that means, u is equal to 0 हो गया, 0 upon 4 मतलब 0, और यहां से अगर आप देखो, तो u is equal to minus 2 हो गया, तो यह दो factors easily मिल गए हैं हमारे को, कौन-कौन से, 0 और minus 2, जो भी मिले हैं उसमें बिल्कूल tension लेने के ज़रत नहीं है, हमेशे इसी तरह से करना है, अगर आपको constant term नहीं दिरका, तो direct u को मना रहा है, को मना रहा है तो उसको direct factor की तरह treat करो, क्योंकि इस तरफ भी u का एक term आगया, इस तरफ भी u का एक term है, आपके पास tension ही नहीं है कुछ, दोना तरफ u के term हैं, तो लोग या आप, और अब आप लिख दो कि भी zeros कौन कौन से आए हैं, zeros आपके पास आगए, zero and minus two, ये हमने निकाला इतना, अभी तक को, आगे का procedure, आप चाहो तो यहाँ पर ही कर लो, sum of zeros और product of zeros करना होते हैं, sum of zeros, आप यहाँ पर लिखोग जिरो और minus two मिल करके कितने हो जाएंगे, minus two, और product of zeros अगर आपको करना है, product of zeros, zero और minus two मिल करके कितना हो जाएगा, zero, product कितना आएगा, zero, clear, ये हमने आदा काम कर लिया, आदा काम क्या है, verification का, वो हम right side देखते है, verification कैसे करना है, verification, देखो, verification में क्या करोगे, verification में आप सबसे पहले तो, ये polynomial लिखो, अब इस polynomial में तीसरा time नहीं है, तो तीसरा time नहीं है, तो मैं उसकी जगे plus zero कर दूँ क्या, करी सकता हो न, कोई दिक्कत तो नहीं है, कुछ नहीं है, तो zero लगा दिया, plus में zero तो हो ही सकता है, हमीश हो स होता है, ये लगाने से ये फाइदा हुआ, कि अपने को coefficient clearly दिखे, coefficient clearly दिखे, क्या, A की value कितनी, x, u square का coefficient, या x square का coefficient, मतलब, जो square है, उसका coefficient, b की value कितनी, u का coefficient, which is 8, और c की value constant term, which is 0, जो पहले नहीं दिख रही थी, यहाँ दिखनी दिखा दी, वहाँ अपने दिखा दी, उसके according लिख दिया, नहीं लिखोगे plus zero, तो कोई फरक नहीं पड़ता, बस आपको एक clear होना चीए, कि constant term 0 है, उस case में, अगर कुछ नहीं अब तो sum of zeros और product of zeros, sum of zeros अगर आप निकालने बैठो, तो minus b upon a के according निकल जाएगा, और again, product of zeros अगर आप निकालने बैठो, तो वो c upon a के according निकल जाएगा, ठीक है, और यह आपका मिल जाएगा, आपको minus 8 upon a means 4, which is equal to minus 2, यह कटेगा, यह 2 times कट रहा है न, तो minus 2 आगया, इधर कितना है था, minus 2, इधर कितना है, minus 2, verified, c upon a देखते हैं, c upon a means 0 upon 4, 0 upon 4, which is equal to 0, इधर कितना था, 0, इधर कितना है, 0, that means verified, ठीक है, सो यह second pattern था, जो हमने किया, इसमें क्या था, third term नहीं थी, तीसरी वाली चीज़ नहीं थी, अब एक pattern आएगा, जिसमें बीच में नहीं आएगा, कुछ, देखते हैं, next ही है, कि हो pattern, हाँ next ही है, t square है, बीच वाली term नहीं है, 0 t वाली, उसको यह क्या करना है, उसमें factorization कैसे करना है, आपको सबसे फ़ली यह समय है, कि factor कैसे करना है, उस case में, जब बीच वाली term नहीं है तो, factor उस case में, 9th class में, जो identity आपने एक पढ़ी थी, उसके according होंगे, x square minus y square आपने बढ़ा था, x plus y into x minus y होता है, तो उसका help लेंगे अपन यहाँ आपर, कैसे लेंगे, ध्यान लिख सकते हो, क्या, हर चीज को ऐसा लिख सकते है, जैसे, अगर आपके पास 5 है न, उसको आप लिख सकते हो, under root 5 का square, अगर आपके पास 7 है न, उसको आप लिख सकते हो, under root 7 का square, क्योंकि square से under root हट जाता है, कट जाता है, यह भी 9th में सीचा है आपने, तो square से root हट जाता ह इसलिए इसको अंडरूट लगा करके square लिख सकते हैं, ऐसा क्यों लिख रहे हैं क्योंकि वो जो format हम करेंगे न x square minus y square उसमें square चाहिए किसी ना किसी चीज़ का तो direct तो square दिखनी रहा, अगर यह 16 होता, तो हम इसको direct 4 का square लिख देते हैं, लेकिन 15 है, जो कि perfect square है नहीं किसी का, तो फिर अपना अंडरूट 15 का square लिख देंगे इसको कोई दिक्कत नहीं है, चलता है वो भी भाई 16 होता, अगर यह t square minus 16 होता तब तो कोई tension नहीं नहीं थी ना, यह t का square और यह 4 का square लेकिन problem यहाँ 15 है, तो अंडरूट 15 का square कर लो ना, 16 को भी तो ऐसे लिख सकते हैं, अंडरूट 16 का square, which is equal to 4 square, अंडरूट 16 4 होता है ना, दिक्कत का है, एक की तो बात है ठीक है, तो बिल्कुल tension नहीं नहीं, इस तरह से लिख सकते हैं उसको, और ऐसे लिखने के बाद, उसके बाद आप आराम से एक formula लगो, simple सा formula लगो, कौन सा formula, since x square minus y square होता है, x plus y into x minus y, यह formula लगो, कि x square minus y square होता है, x plus y, और x minus y, एक्टिक है, यह हमारे पास आ रहा है, अब दोनों को equal करो, 0 के, तो t plus under root 15 equal to 0 हो जाएगा, t minus under root 15 is equal to 0 हो जाएगा, और यह t की value आ गई, minus root 15, और यहां t की value आ गई, plus root 15, यह और यह, तो 2 हमारे पास t की value आई, तो finally zeros कौन कौन से हो गए हमारे पास, zeros हमारे पास आ गई, minus root 15, and plus root 15, यह दो zeros आगे, यह काम की चीज़ मिली अपने कोई तो, zeros तक कर लिया अपने, अब verification के लिए, पहले आप इनके sum और product निकालो, फिर हम verification वाला process शुरू करेंगे, तो सबसे पहले, अच्छे यह काम तो रफका ही है, यह काम थोड़ा रफका कर दिया अलग से, कोई issue नहीं है, बाकि अपने इधर कर रहे हैं, फिर में जो भी कर रहे हैं, तो सबसे पहले अगाम, sum of zeros, sum of zeros, तो minus का root 15, और plus के root 15 को add करोगे, तो क्या बनेंगा, ultimately, zero, कुछ नहीं बनेगा, कट जाएगा सब कुछ, next, product of zeros में, product of zeros में minus का root 15 तो है ही, उसको plus के root 15 के साथ product करोगे, तो minus का 15 आ जाएगा, क्यों आ जाएगा, क्योंकि दो बार root है, तो कट जाता है, क्यों कट जाता है, क्यों कट जाता है, क्योंकि root 15, root 15, root 15 का square, और root 15 का square कितना होता है, कहां क्या हो, इदर नहीं, root 15 का square कितना होता है, 15 ही होता है तो इसलिए वो root से root कट जाते हैं, क्योंगे वो root और root दो बार, root आगए तो root का square बन जाता है, root का square कट जाता है, यह है original reason ठीक हैं, क्यों कट आए है, क्योंकि root 15 मिलकर के square से root कट जाता है so this is only only क्या हुआ यहां पर आगे 15 यह ठीक है चलो जी बढ़ें आगे अब verification शुरू करते हैं so verification में आप क्या लिखोगे आप लिखोगे कि सबसे पहले तो polynomial है हमारे पास t square बीच वाले टाम नहीं है तो उसको बोल दो 0 t और फिर minus 15 यह काफी ठीक रहता है कि जो टाम नहीं है उसको 0 लिख दो उससे coefficient ढूणना आसान हो जाएगा आपके लिए अब यहां पर आप 0 नहीं लिखोगे तो भी चलेगा लेकिन 0 लिखने से यह है कि coefficient clearly दिख रहा है भई A की value 1 है t square का coefficient और B की value 0 है t का coefficient और C की value minus 15 है लिखने से यह फाइदा है नहीं लिख करके भी आपको पता है यह चीज बहुत practice है आपके अच्छी practice है तो मत लिखो कौन कहले लिखने को ऐसे भी चलेगा ठीक है तो यह तक यहां तक होने के बाद में बाद में बाद में अब आप वही formula लगा दो sum of zeros वाला sum of zeros वाला क्या formula दा बच्चों minus B upon A which is equal to अभी देखते हैं क्या होता है एक product of zeros वाला लगा लेते हैं product of zeros वाला which is equal to C upon में A वो भी देखते हैं क्या होता है तो उपर वाले में minus B upon A में minus का 0 upon A, A मतलब 1 0 वो किसी से भी divide करो 0 ही आता है दूसरी बर 0 में minus plus का फरक नहीं बढ़ता है 0 is neutral होता है 0 ना positive है ना 0 negative है तो minus plus हटा दो कोई टेंक है नेलना चलो next C upon A that means minus 15 C की value minus 15 है A की value 1 है तो यह minus का 15 हो जाएगा चेक कर लो भी यह जो निकाला है सही निकाला है क्या अरे यह क्या कर दिया गिच में चोगए ज़ादा है चेक कर लो 0 0 minus 15 minus 15 ठीक है एकदम correct है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है चलो तो यह fifth part था last part first question का दो एक questions है first or second उसके छेचे पार्ट दे रखें अपने पास तो total 12 questions हो जाएंगे इस तरह से यह last part है उसका और इसमें भी full दे रखा है 3x square minus x minus 4 full वाला तो middle term splitting से करना पड़ेगा addition यह subtraction से क्या demand है minus 1 x का coefficient minus 1 कुछ नहीं है तो 1 है 1 तो है यहाँ पर और multiplication से क्या आएगा यह दोनो 3 into minus 4 3 into minus 4 मतलब minus 12 वाना चाहिए addition subtraction से तो minus 1 और वैसे minus 12 4 and 3 4 और 3 में gap कितना है 1 का ही है हो जाएगा adjust तो आप यहाँ पर adjust करो उसको क्या बनेगा यह 3x square और minus का 4x plus का 3x minus का 4 हो गया गाम minus 4 plus 3 minus 1 होता है यह sign जरूर चेक करें ना जब भी यह minus minus का चक्कर होता है यह थोड़ा सा ध्यान दे लिया करो बस आगे है कुछ दिक्कत नहीं है आगे तो इन दोनों में से common लेलो पहले बाले में से common x आ रहा है और तो कुछ नहीं आ रहा तो यहाँ पर 3x minus 4 बचे जाएगा दूसरे बालों में से 1 common आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा तो 3x minus 4 बचे जाएगा यहाँ प्लस था तो यहाँ भी प्लस ही है और accordingly काम हुआ है ठीक है आगे बढ़ना है आगे बस यह है कि 3x minus 4 इदर से common दिख रहा है दोनों तरफ है और एक x plus 1 दोनों तरफ है तो यह ले लिया अब यहाँ पर 3x minus 4 को 0 के equal किया x plus 1 को 0 के equal किया यहाँ से 3x is equal to 4 आ गया x के value 4 by 3 बन दिए एकदम simple calculation ऐसे same काम यहाँ पर यहाँ एक step में काम हो रहा है minus 1 आ गया दोनों आ गया तो zeros लिख तो कौन कौन है zeros हमारे पास आये है इस बार एक तो 4 by 3 और 7 में दूसरा आया है minus 1 यह हमारे पास zeros हो गया है ठीक है next zeros आने के बाद क्या गड़ते हो आप sum of zeros sum of zeros 4 by 3 minus 1 LCM की अवश्यक्ता LCM की तो need ही है 3 ले लिए अपन LCM में क्या बनेगा 4 minus 3 which is equal to 1 by 3 यह हमारा sum of zeros है और next है product of zeros product of zeros कितना आएगा 4 by 3 को product कर लो minus 1 से 4 by 3 और minus 1 मिल करके minus 4 by 3 यह बनने वाला है बस negative sign यह दर आजाएगा बाकि तो 1 से multiply होने पर तो कुछ होता ही नहीं यह दोनों आगे verification last बचा हुआ है देख लो तो verification हम लोग किस तरह से करेंगे सबसे पहले तो polynomial वो है 3x square minus x minus 4 systematically लिखना है x square then x then normal constant c अब आप coefficient निकाल लो इसमें कोई मुश्किल काम है ही नहीं coefficient लिखना दो a की value plus 3 b की value minus 1 c की value minus 4 यहां से अब होई same sum of zeros sum of zeros होगा minus b upon में a and product of zeros product of zeros होगा c upon a sorry c upon a ठीक है value minus तो है पॉप्लब ही है b की value minus 1 a की value 3 तो 1 by 3 हो गया है ठीक है c upon a means minus 4 और a का मतलब है 3 तो minus 4 upon 3 हो गया है तो match कर लो same same मतलब verified काम खत्म होगा तो यह था पहला question सब में same pattern follow किया है अब तो मेरे कहल से रट क्या होगा कि कैसे घंड है अब तो कहीं दिक्कत आने नहीं नीची है तो हम लोग next question पे switch कर जाते हैं और उसका formula और basic introduction concept वगरा हमने last lecture में सीख लिया था नहीं देखा है तो वीडियो के description में जाओ वहाँ पर पूरी playlist का link है और वहाँ से देख लो कोई टिक्कत नीची है ठीक है तो शुरू करते हैं देखो next question है हमारा question number 2 find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and the product of its zeros respectively पहला वाला क्या है sum of zeros ये क्या चीज़ है ये sum of zeros है दूसरा वाला क्या दिया हुआ है product of zeros हमें निकालना क्या है polynomial quadratic polynomial ये है question और सब में quadratic polynomial निकालना है पहला वाला सब में sum दे रखा है दूसरा वाला सब में product दे रखा है ठीक है तो आप लिखोगे systematically sum of zeros is equal to this product of zeros is equal to this अब आप लिखोगे polynomial का formula जो मैंने बताया था last class में क्या होता है polynomial का formula polynomial होता है k times क्या चीज x square minus sum of zeros into में x और plus में product of zeros ये हमने formula सीखा है last lecture में और उसको बस implement करना है k का क्या रोल है वो आपको पता चल जाएगा अपने आप last lecture देख लो या फिर इसमें भी अभी पता चल जाएगा k क्या क्या रोल है क्योंकि infinite polynomials आते हैं उन में से कोई एक अपने हूँ बताना है वैसे तो question में find a quadratic polynomial एक ही बताना है कि बद तो k की ऐसी कोई values set कर लेंगे easily जो easy मतलब polynomial मिल रहो simplest form में मिल रहो इस तरह की k की कोई एक value set कर लेंगे बाकि k की जितनी values आप set करोगे उतने polynomials मिल के जले जाएंगे तो infinite polynomials आते हैं ideally लेकिन हमें एक ही बताना है तो हम simplest form वाला बता देगे उसमसे मुश्किल वाला नहीं बताएंगे बस ये बात है तो कैसे करना है आपको exam में बस ये इसी तरह से k लिख करके ही करना है ये x square minus वह सारी लोग k लिखते है lcm लेकर के नीचे वाली चीज को 0 के equal कर देते है कुछ भी hair-fair करते है वो सब गलत है logically सब गलत है सही क्या है infinite polynomials ही आएंगे आप उन में से 1 लेना जाते हो तो एक ले लो k कि कि किसी भी value ग लिए वो भी जरुए ये पीछे से match करें आपके book के क्योंकि infinite answers है पीछे एक answer दे रखा है तो इसलिए tension नहीं लेना infinite answer सही है क्यकि hair-value के लिए अपन हाला कि book से match करवा देंगे वो tension मतलो क्यकि simplest value लेकर के वो book से match हो जाएग कैसे करेंगे देखो दियान से sum of zeros 1 by 4 x product of zeros minus 1 ठीक है आप एक काम करो LCM ले लो थोड़ा simplification हो जाएगा नो अपने को तो एक answer देना है देंगे वैसे तो ये answer सही है ये जो answer है ये एकदम सही है इसमें कुछ गलत नहीं है इतना भी सही है इसमें भी आप sum of zeros product of zeros का formula लगा करके रिकालोगी यही आएगा लेकिन अब 4 आप Palsium ले लो simplest form में देना चाहरे है हम लो ये minus का 4 हो जाएगा ठीक है याँ तो अब आप K की पहले 4 ले लो let k is equal to 4 तो यहाँ पर 4 हो गया या 4 k is equal to 4 ऐसा कर लेना let क्यों कर रहे हैं आपको इस पर्टिकुलर वैल्यू के लिए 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 हम तो यह आपका पिछे से मैच कर जाएगा यह हमने एक पोलेनों में ले लिए कैसे लिए हमने कहा कि भई K की इस पर्टिकुलर वैल्यू के लिए और k is equal to 4 यह आंसर आएगा बाकी k की वैल्यू आप 2 ले लो 8 ले लो 12, 10, 15 कुछ और लो तो k की जो कुछ और वैल्यू लोग है उसके इसाथ से कुछ और आंसर आएगा ऐसे जलता है फिलाल यह आंसर हो गया के की वो वैल्यू ले लेते हैं हम लोग टैंचन ने लेना और डीटेल में जाना है तो last lecture देख लो यह k का कैचकर है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next जल्दी से next में भी same काम वही polynomial का formula polynomial का formula बार बार लिखना है अपने को k times x square minus sum of zeros into में x plus में product of zeros हम मैं थोड़ा सा fast लिखूंगा क्योंकि सब कुछ same ही चलने वाला है x square minus sum of zeros root 2 है और into में क्या जाएगा x और product of zeros 1 by 3 है अब आप LCM ले लो जदे जदे इतना ही काम हो सकता है simplification के simplification के लिए LCM लोगे तो यहाँ पर 3 LCM में जाएगा यह बनेगा 3 x square minus 3 under root 2 x और plus में 1 k की value 3 ले लो लिखना जरूर है उसको side में कि k की value 3 लिए है हमने और k is equal to 3 ठीक है 3 से 3 कट गया क्या अंजर आगया finally polynomial यह बन गया ठीक है 3 के जगे 6 ले लेते तो भी कड़ जाता simplicity होता लेकिन दूसरा polynomial हो जाता अपने को एक answer देना है यह हमने simplest ठीक है next so same polynomial is equal to polynomial is equal to k times x square minus sum of zeros मैं short में लिख रहा हूँ plus मैं product of zeros आप लोग full लिखना short में मत लिखना exam में ठीक है sum of zeros है 0 product of zeros है root 5 और final हमरा answer आगया k into x square plus under root में 5 यह 0 तो खतम सब कुछ yes it is आगय है k की बेले हो आप 1 ले लो x square plus under root 5 k की बेले हो अगर 1 ले ले तो answer क्या बन रहा है finally x square plus under root 5 बहुत छोटे होटे questions है असान असान से questions है आराम से आप लोग कर सकते हो एकदम simple है next आते है same वोई 1 को मामें मतलब sum of zeros भी 1 है product of zeros भी 1 है तो आपके पास polynomial का formula क्या बन जाएगा polynomial का formula हमारे पास बनेगा k times x square minus sum of zeros into x plus में product of zeros और यह complete k की value यह k रहेगा x square minus sum की value 1 है 1 x product की value 1 है 1 आ गया तो k into x square plus x plus 1 अगर k की value 1 ले ले तो क्योंकि नीचे तो कुछ है नहीं तो simplest form में k की value 1 ही ले लो न k की value 1 ले ली तो answer क्या बन गया x square plus x plus 1 यह हमारा final answer है एकदम simplest form में polynomial है ठेक है k की value आप 2 लेके भी कर दोगे न कोई गलत नहीं कर सकता उसको logical चलो 1 by 4 1 by 4 है minus 1 by 4 1 by 4 है तो वही same polynomial तो हमारे पास fix है formula x square minus sum of zeros into x और product of zeros और बाहर हम लोग k लगाते ही है k into x square minus sum of zeros मतलब इन दोनों को add करना है अरे sorry sorry add ही तो दिया है पहला वाला into में x है और product of zeros 1 by 4 है sum product रखा रखा आया है दिमांगे नहीं लगा ना क्या लिखोगे x square plus 1 by 4 x plus 1 by 4 simplest form में लाना चाह रहे है हम लोग तो LC हम ले लेंगे क्या बन जाएगा 4 x square plus 1 x plus 1 और k की value अगर हम लोग 4 ले लें तो obviously यह कटने वाला है इसमें तो कोई सोच ने की बात है ही नहीं यह आपके पास final answer आ जाएगा आप लिख देना और k is equal to 4 हमने ऐसा किया ठीक है एकदम simple question है बहुत ज़दा explanation की need नहीं है मेरे के आज दे आप लोगो समझ में आ रहे होंगे एक last बचा हुआ है वो भी देख लेता है 6th part है इसका sum of zeros तो हमारे को दे रखा है 4 product of zeros हमारे को दे रखा है 1 तो polynomial का formula सबसे आसान वाला हो सबसे last में दिया है इनोंने भी वेखुपान है x square minus sum of zeros into x और product of zeros into y product of zero के वल k x square minus sum कितना है 4 product कितना है 1 तो k की value अगर आप 1 ले लेते हो तो x square minus 4x plus 1 4 k is equal to 1 ऐसा हुआ है और यह बनेगा finally x square minus 4x plus 1 यह हमारा final बनेदा है ठीक है बस यह सब था overall असान असान से questions है एकदम simple questions है so I hope आप लोगो को समझ में आ गया होगा बाकि फिर भी अगर आपको पूरी exercise में कोई भी doubt हो एक पर example वाला देरूट रेख लेना example वाला अगर आपने देख लिया है वीडियो इससे जस्स पहले वाला तो फिर इसमें इतने दिक्कत आई नहीं सकती है फिर भी कोई दिक्कत आए तो नीचे comment box में लिख दो अगर वीडियो पसंद आए तो like और subscribe और share जरूँज़रें अपने classmates के सब चलिए मिलते हैं अपन नेक्स वीडियो में नेक्स वीडियो में हम लोग division algorithm के बरे में discussion करेंगे और उससे related जितने भी examples है 2.3 के वो सारे complete कर लेगे चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you so much, all the best, bye bye